Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? होप सब ठीक होंगे। और अभी टाइम हो रहा है ढाई बज रहे हैं और आज का वीडियो मैंने अभी से स्टार्ट किया है और हम लोग अभी लंच कर चुके हैं। लंच किए हुए एक घंटे हो चुके हैं, तो मैंने सोचा अभी ब्लॉगिंग स्टार्ट कर देते हैं। और मॉर्निंग से वीडियो नहीं बना पाते क्योंकि मॉर्निंग में ज़्यादा काम हो जाता है और वीडियो बनाने लग जाओ तो आधे घंटे का काम रहता है तो एक घंटे लग जाते हैं वीडियो बनाने में। आप लोग को पता है जो भी यूट्यूबर्स हैं तो तो मैंने सोचा अभी से ब्लॉगिंग स्टार्ट कर देती हूँ। और हमारे यहाँ भी बहुत ज़्यादा गर्मी भी हो रही है, पता नहीं लगता है, मुझे ही ज़्यादा गर्मी लगती है कि गर्मी है ही, आप लोग देख सकते हैं। और अभी मैं करने वाली हूँ अपने पैर की सफाई। और पैर बहुत गंदे हो चुके हैं, मैंने बहुत दिन से नहीं केयर किया अपने पैर का, तो सोच रही हूँ त्यौहार आने वाले हैं और अपने पैर को अच्छे से थोड़ी सी क्लीन कर लेती हैं। तो चलते हैं, आप लोग भी देखिए कि मैं कैसे घर में pedicure करती हूँ और अपने तरीके से, और मैं घर के छोटे-छोटे चीज़ों से ये pedicure करती हूँ और बहुत अच्छे से हो जाता है।
ये मेरे पैर ज़्यादा गंदे तो नहीं दिख रहे हैं, बट हल्का गंदा है, नेल्स थोड़ी ज़्यादा गंदा है, बट क्लीन कर लेते हैं। और यहाँ पे नेल पेंट लगा हुआ है, तो इसके लिए मैंने लिया है नेल पेंट रिमूवर स्टिक्स। इससे नेल पेंट रिमूव कर लेंगे इस तरह से दोनों पैर का। और इसके बाद मुझे नेल्स भी ट्रिम करना है, इसके लिए मैंने लिया है यहाँ पे कटर। तो दोनों पैर के नेल्स हल्के हल्के से मैं ट्रिम करूँगी, ज़्यादा नहीं करूँगी क्योंकि फिर ज़्यादा काट दो तो अच्छा नहीं लगता है। तो यहाँ पे हल्का हल्का मैं इस तरह से कट कर लूँगी। और pedicure करने से पहले ये सब चीज़ें करती हूँ। पहले मैं रिमूव करती हूँ नेल पेंट, इसके बाद कट कर लेती हूँ। और यहाँ पे मैंने लिया फाइलर, और फाइलर से मैं अपने नेल्स को अच्छे से इस तरह से सेट कर लूँगी। और जो भी कचड़े हैं उसको भी निकाल लेंगे इससे। तो इस तरह से मैं दोनों पैर के कर लूँगी। और अच्छे से सेट हो जाने के बाद यहाँ पे मैंने लिया है इसको, और जो भी हल्का किनारे किनारे कचड़े दिख रहे हो उससे मैं साफ़ कर लूँगी इस तरह से। तो अच्छे से साफ़ हो जाता है ये इसमें से, तो मैं इसी से साफ़ कर लेती हूँ इस तरह से। इसके बाद यहाँ पे मैंने लिया है गरम पानी। ज़्यादा गरम पानी नहीं है, इतना है कि अपने पैर मैं इसमें रख सकूँ। इसके बाद इसमें ऐड किया है बेकिंग सोडा, और इसके बाद नींबू और हल्का सा इसमें नमक डालेंगे और इसमें ऐड करेंगे बॉडी वॉश या शैम्पू ऐड कर सकते हैं। तो इसके अंदर रख देंगे इस तरह से पैर, और पैर हम रखेंगे 10 से 15 मिनट तक रखेंगे। और यहाँ पे मैं इस तरह से साफ़ कर लूँगी इससे।
तो गर्म पानी में इस तरह से साफ़ करो तो जो भी हमारे पैर में कचरा रहता है, मैल रहता है, निकल जाता है। और इस तरह से मैं अपने नेल्स को इस ब्रश की हेल्प से साफ़ कर लूँगी। तो 10 से 15 मिनट हो जाने के बाद मैं अपने पैर बाहर निकाल लूँगी। और फिर यहाँ पे मैंने लिया है नमक और बेकिंग सोडा और नींबू जो आधा कट करके मैंने डाल दिया था गर्म पानी में और आधा इसमें लिया है। तो इसको इस तरह से अपने नेल्स अच्छे से साफ़ करेंगे और पूरे पैर को अच्छे से इस तरह साफ़ करेंगे तो अच्छे से साफ़ हो जाता है और हमारा पैर वाइट हो जाता है, क्योंकि इसमें बेकिंग सोडा डाला है जो वाइटनिंग का काम करता है। तो इस तरह से अच्छे से अपने पैर की सफाई करेंगे और जहाँ जहाँ भी हमें डार्क दिख रहा है वहाँ पे अच्छे से ज़्यादा क्लीन करेंगे तो जो भी मैल है निकल जाएगा। इसके बाद धुल लिया है मैंने पैर को और यहाँ पे लिया है कॉफ़ी और इसमें हल्का सा पानी डाला है और पानी की जगह में दूध भी डाल सकते हैं, दही भी डाल सकते हैं। और यहाँ पे मैंने पैक बनाया है तो इस तरह से दोनों पैर में मैं लगा लूँगी और बेसन से भी पैक बना सकते हैं। यहाँ पे मैं ओनली कॉफ़ी से बनाई हूँ। तो इस तरह से अपने पैर में लगा लूँगी और नींबू लूँगी और इस तरह से अच्छे से नींबू से साफ़ कर लेंगे। दो से तीन मिनट लगते हैं, ज़्यादा नहीं लगते इसमें टाइम। तो इसको फिर मैंने वॉश कर लिया है। वॉश करने के बाद यहाँ पे साफ़ कर लिया है। यहाँ पे लिया निविया का मॉइस्चराइज़र और अपने पैर पे निविया का मॉइस्चराइज़र लगा लेंगे, जिससे हमारे पैर बहुत सॉफ्ट हो जाएंगे। इसके बाद मैं यहाँ पे लगा रही हूँ नील पेंट और ये देखिए हमारा पैर कितना अच्छा दिख रहा है और कितना साफ़ और क्लीन दिख रहा है। आप लोग को खुद ही इसका फ़र्क नज़र आ रहा होगा।
गुड इवनिंग गाइज, और मैं pedicure करने के बाद थोड़ी सी रेस्ट ली और मैंने pedicure किया था तो बहुत ही अच्छे से पैर क्लीन हो गया था। और मुझे होम रेमेडी ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं क्योंकि ये अपने घर की चीज़ों से बन जाते हैं और बहुत अच्छा वर्क भी करता है। और बाहर से सब चीज़ें ले तो बहुत ही महंगा भी आता है और क्या पता ये हमें फ़ायदा किया या नहीं किया, और अगर हमारी स्किन डैमेज भी हो सकती है। और होम रेमेडी से ऐसा कुछ नहीं है, तो मैं ज़्यादातर प्रेफर करती हूँ होम रेमेडी, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है तो मैं घर की ही चीज़ों से बनाती हूँ और यूज करती हूँ। तो अभी ये आ चुके हैं और इनकी फरमाइश है कुछ बनाने की, क्योंकि लग रही भूख और मुझे भी लग रही है। तो चलिए चलते हैं किचन में, कुछ बना खा लेते हैं।
इसके बाद आपसे मैं मिलती हूँ।
यहाँ पे मैं आ गई हूँ किचन में और सूजी और दही और पानी से पेस्ट को बना के रखी थी आधे घंटे के लिए। इसके बाद इस तरह चला लेंगे और इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे, लाल मिर्च और गरम मसाला और नमक और थोड़ा सा जीरा। इसके बाद कुछ सब्जियाँ कट के करके रखी थी, टमाटर, शिमला मिर्च, प्याज और हरी मिर्च, धनिया पत्ती। तो ये सबको मिक्स कर लेंगे इस तरह से। और मैं यहाँ पे बना रही हूँ अप्पे और हल्का सा मुझे टाइट लग रहा था तो उसमें हल्का पानी डाल देंगे। इस तरह से इधर मैं पैन रख दी हूँ गरम होने के लिए। गरम हो जाएगा तो इसमें हल्का हल्का ऑयल ऐड कर देंगे और जब ऑयल गरम हो जाएगा तो इसमें हल्का हल्का सा मैं जीरा डालूँगी और जीरा जब चिटक जाएगा तो इसमें डाल देंगे जो बैटर बना के रखी थी। तो इस तरह से सभी में मैं फिल कर दूँगी और अप्पे बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ सूजी के अप्पे, जल्दी से बन जाते हैं और टेस्टी भी लगते हैं। तो इस तरह से डालने के बाद ढक देंगे और इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता, पाँच से दस मिनट के बाद ये सिक जाता है। तो इस तरह मैं पलट दूँगी और फिर इधर मैं चेक कर लूँगी। ये देखिए बन के रेडी हो चुके हैं और इसको मैं थोड़ी इस तरह से सेंकती हूँ और जब दोनों साइड से सिक जाता है तभी ये अच्छा लगता है। तो इसको चटनी के साथ या सॉस के साथ किसी भी के साथ खा सकते हैं।
तो मैं अभी आ चुकी हूँ टेरिस में और शाम हो चुका है, वीडियो भी देखिए क्लियर नहीं आ रहा है। और मंदिर में अभी भजन चल रहा है क्योंकि अभी यहाँ होने वाला है पूजा। और मैं आई हूँ टेरिस में क्योंकि मुझे करनी है थोड़ी देर वॉक। और यहाँ कुछ डला था सूखने के लिए, उसको भी उठाऊंगी। सूखने के लिए गेहूँ डाला था क्योंकि इसको देना है पिसने के लिए, तो उसको भी उठा लूँगी और थोड़ी देर वॉक कर लूँगी। तो और ये देखिए कितना अच्छा दिख रहा है। इवनिंग में वॉक करना बहुत ही अच्छा लगता है और मॉर्निंग में भी। तो मैं मॉर्निंग में वॉक कर लेती हूँ और थोड़ा सा इवनिंग में।
सो गाइज, इस ब्लॉग को अब मैं यहीं पे एंड करती हूँ और आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। बगल में बेल आइकन पर ऑल पर क्लिक करिए ताकि मैं जो भी वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.